मुरादबाद में चार दिन के प्रवास के दोरान आज संग प्रमुक मोहन भागवत ने मंच से देश के 130 करोड लोगों को संदेश देते हुए कहा कि संग अपनी संस्कृती के अनुसार विश्व में बढ़ रहा है और आज भी सबसे बड़ा है लेकिन किसी किसी को बिना कारण ही दर्ध होता है संग प्रमुक ने रिशी मुनियों का उधारन देते हुए संग की बुराई करने वालों पर अपने अंदाज में जोरदार प्रहार करते हुए कहा कि जब कोई रिशी मुनी तपस्या करता था तो भगवान इंद्र भी अपसराइं भीच कर उनकी तपस्या भंग करने का प्रयास करते थे किसी का बड़ा होना सज्जनों को अच्छा लगता है लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि उनकी दुकान बंध हो जाएगी इसलिए वो इसका दुश प्रचार करते हैं संग का कारे भी कुछ वैसा ही है हम लोग पिछले 60 सालों से देश और समाज के लिए कारे करते आ रहे हैं लेकिन इस से संग को कोई फर्क नहीं पड़ता और संग से जुड़ा हर व्यक्ति इस बारे में जानता है वो कुछ भी कहे उन सबको तो एक दिन हमें जोड़ कर ही शलना है वह एसे सज्जन बहुत है वह भी हमारे अपने उनको जबरुकती संग में आने का है हो वो 17 रोबसे कारे हम उनके मदद करें को यह संग सर्वेश आव विरोद्धेवा किसी का विरोग कि ए बिना बिना किसी के प्रति प्रतिक दिया एक नितांत सकार आत्मत समाज और संदक अंका समाज के गुणवर्धन का काम है संदक क्या कहता है क्या बोलता है संदक के संचो क्या करते है इसकी समिछा करने के पहले इसको अनुभावस से समझ लेना पड़ेगा तब ही संदक को ठीक तरह से जाना जा सकता और इसलिए संचो को से प्राथा है कि सब लोग जाने इसलिए इस कारे को शिग्रा की शिग्रा कोने कोने में फैला ना है उसके लिए पहली बात है कि हमको योग्य बनना है शाथा की साधना साधना के रूप में निद्य करनी चाहिए किसी भी सबब से उससे विमुख नहीं होना चाहिए अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद या अपने कि हो सकते हैं जल्दे उनकों विचार करना है कि और समाज के हमारे जो बंद्र है वो संदक अंदर आके देखें संदक के कारेकों में आये संदक के शिगुरों में आये संदवालों के साथ रहें संदक के कार्यकरकाओं को देखें उनके परिवारों को देखें संदक के कार्यकरका जो समाज हितके अनेक कार्य करते हैं इतना बढ़ास्ट्रक्षा प्रत्यक्षा आपको मैले पुस्तकों को आप पढ़िये, संग की कार्य करता क्या करते है, क्या क्ताय करते है, कौन से कदम उठाते हैं, उसका विश्निस और उसके आधार पर करिए, तो संग की सही समझ, आपने प्रगट हो, वो जल्दी प्रगट हो, और अपना कार्या शीघरा ती शीघरा संपुर्ण देश में व्याप्त हो जाए आज है बड़ा बाहर के लोग करते हैं सबसे बड़ा लेकिन हम जो सोच रहे उसके लिए परियाप्त नहीं है हम तो 130 करोण के समाज में ऐसा वातावरण प्रकट करना चाहते है जो प्रामानिक्ता का निश्वार का बुद्धी का देश भक्ति का अनुशासन का तनव अधन पुर्वत देश के लिए जीने मरने का हो उसके लिए आवश्चक कार्य करता समोर और उसके लिए आवश्चक भ वो प्राप्त हो जाए सब लोग तो शाखा के मैदान के उपर रोज खड़े रहेंगे ऐसा नहीं हो सकता लेकिन शेश समाज में भी इनी सब्गोरों का वातावरण बने भारत वर से विश्वगुरु बनने की दिशा में अग्रसर हो जाए और भारत के सब लोग मन में स्ने हैं अपनी अता के साथ एक होकर अपनी देश के लिए अपना जीवन जीए वैसा जीवन जीना उनके लिए उत्तर उत्तर सुलग हो इसी एक शुबकावना के साथ मैं अपना निवेदन समापते